दोस्तों, कभी ना कभी आपने Nirma pouder के पैकेट और एड में एक लड़की की फ़ोटो देखी होगी। बहुत से कम ऐसे लोग होंगे जो Nirma pouder के पैकेट पर छपी तस्वीर वाली बच्ची के बारे में जानते होंगे। ये लड़की कौन है और उसका नाम क्या है, इनके बारे में नहीं जानते हो ना, तो कोई बात नहीं, आज की ये वीडियो देखते रहिए। आज की ये वीडियो में मैं आपको इसी टॉपिक पर बात करूंगा। लेकिन दोस्तों, शुरू करने से पहले अभी तक आपने मेरी चैनल सब्सक्राइब नहीं की है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बाजू में दिए गए बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, जिससे मेरे आने वाली सभी technical and non technical video की नोटिफिकेशन जल्दी से मिले। दोस्तों, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और जिन जिन लोगों ने सब्सक्राइब किया है उनका बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि Nirma pouder के विज्ञापन पर छपी लड़की का नाम असल में निरुपमा है। इसके नाम पर ही Washing powder का नाम निरमा रखा गया है। कि निरमा Washing powder की शुरुआत 1969 में गुजरात के करसन भाई पटेल ने की थी। निरमा के पैकेट पर जो बच्ची नजर आती है वो करसन भाई की बेटी है। और बता दे कि करसन भाई प्यार से अपनी बेटी को निरमा कहकर पुकारते थे। करसन भाई ने के बेटी के नाम से ही निरमा कंपनी की शुरुआत की थी। मैं आपको बता दूं कि निरमा जब स्कूल में पढ़ती थी तब एक दिन कार हादसे में उनकी मौत हो गई। इस घटना के बाद करसन भाई और उनके परिवार पर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा था। करसन भाई अपनी बेटी को बेहद प्यार करते थे। वो चाहते थे कि उनकी बेटी दिन दुनिया में खूब नाम कमाए, लेकिन छोटी सी उम्र में बेटी की मौत ने उनके अरमानों पर पानी फिर दिया। करसन भाई बेटी के जाने के गम को भुला नहीं पा रहे थे। हालांकि निरमा के जाने के बाद करसन भाई ने तय किया कि वो अपनी बेटी का नाम हमेशा के लिए अमर कर देंगे। उन्होंने पहले बेटी के नाम पर निरमा कंपनी की शुरुआत की, उसके बाद डिटर्जेंट के पैकेट पर बेटी की तस्वीर छापकर उसे हमेशा के लिए अमर कर दिया। बेटी की मौत के बाद तीन साल तक करसन भाई ने एक अनोखे Washing powder का फॉर्मूला तैयार किया और धीरे धीरे पाउडर की बिक्री शुरू कर दी। लेकिन इस बीच करसन भाई ने अपनी सरकारी नौकरी नहीं छोड़ी। और दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि करसन भाई अपनी साइकिल से ऑफिस जाया करते थे और रास्ते में ही लोगों को घर में निरमा Washing powder बेचते थे। उस वक्त बाजार में सर्फ जैसे पाउडर आ चुके थे, उनकी कीमत पंद्रह रुपये प्रति किलो थी, जबकि निरमा को करसन भाई सिर्फ साढ़े तीन किलो रुपये प्रति किलो के हिसाब से बेचते थे। आसपास के कम आमदनी वाले लोगों को निरमा अच्छा विकल्प लगा, ऐसे में निरमा की बिक्री शुरू हो गई।
करसन भाई की कड़ी मेहनत और उनके हौसले के कारण उनका नाम हमारे बीच सबसे बड़ा है। तो दोस्तों, मेरी यह छोटी सी वीडियो देखकर आपको पता चल गया होगा कि निरमा के पैकेट में सफ़ेद फ्रॉक वाली लड़की कौन है। दोस्तों, अगर आपको मेरी ये वीडियो की इंफॉर्मेशन अच्छी लगी है, यूज़फुल लगी है, यूनिक लगी है, तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करना मत भूलें, जिससे दूसरों को भी ये बात पता चले। तो आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक थैंक यू.